So guys I am really sorry, मुझे पता है कि एपिसोड काफ़ी ज़्यादा लेट है। जैसे कि आप लोगों को पता है मेरे यहाँ पर एक मकान बन रहा है जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा शोर आता है। सो अभी अभी शोर होना कम हो गया तो मैंने सोचा जल्दी से वीडियो बना लेता हूँ, वरना वो लोग दोबारा शोर मचाने लगेंगे। सो अब एपिसोड की स्टार्टिंग करते हैं।
My unexpected wife episode 28 की स्टार्टिंग में डॉक्टर क्वीन की मम्मी कहती हैं,
हम नहीं चाहते हैं कि हमारी वजह से तुम्हारे हस्बैंड को इन सभी मैटर में इन्वॉल्व होना पड़े और हमारे इन लॉज को किसी भी परेशानी में नहीं डालना चाहते हैं। डॉक्टर क्वीन अपनी मम्मी से कहती हैं अगर ये इशू आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है तब उन्हें पता चलता है इसके बारे में, तब वो लोग सोचेंगे कि हम उन्हें अपनी फैमिली का मेंबर नहीं मानते हैं। डॉक्टर क्वीन की मम्मी कहती हैं तुम ठीक कह रही हो, आज जब तुम वापस जाना तो अपने हस्बैंड को इस बारे में बता देना, देखते हैं वो इस बारे में क्या कहते हैं। डॉक्टर क्वीन अपनी मम्मी से कहती हैं डैड आज रात घर नहीं आएंगे इसलिए मैं आपके साथ यहीं पर रुकूंगी। डॉक्टर क्वीन की मम्मी कहती हैं मुझे बस एक कॉमन कोल्ड है तो तुम्हें इसके बारे में चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है। फिर सीन शिफ्ट हो जाता है, डॉक्टर क्वीन मेंशन पहुंच जाती हैं। डॉक्टर क्वीन रूम का दरवाजा खोलती हैं, तभी डॉक्टर क्वीन से यंग मास्टर पूछते हैं मोम अब कैसी हैं? डॉक्टर क्वीन कहती हैं उन्हें बस एक कॉमन कोल्ड था तो चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है। यंग मास्टर कहते हैं चलो कोई ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, अब तुम भी थक गई होगी तो तुम्हें भी अब रेस्ट करना चाहिए। डॉक्टर क्वीन कुछ सोच रही होती हैं, फिर उसके बाद डॉक्टर क्वीन हेजिटेट करते हुए कहती हैं मिस्टर प्रेसिडेंट मुझे आपकी हेल्प चाहिए। यंग मास्टर कहते हैं कैसी हेल्प चाहिए? डॉक्टर क्वीन कहती हैं मेरे डैड एक ऐसी सिचुएशन में फंस गए हैं जिसमें मैं उनकी हेल्प नहीं कर सकती हूँ। यंग मास्टर लैपटॉप रखते हुए कहते हैं मैं भी इस बारे में तुमसे बात करना चाहता था, मैं जूनियर की देखभाल कर रहा था और साथ ही मैं कंपनी को भी हैंडल कर रहा था, तो मुझे भी अभी अभी पता चला है इसके बारे में। मुझे तुम्हारे डैड पर विश्वास है, मैं किसी को कहूंगा इसे देखने के लिए, मैं तुम्हारे डैड को किसी भी प्रॉब्लम में नहीं पड़ने दूंगा। ये सुनने के बाद डॉक्टर क्वीन की आंखों में आंसू आ जाता है। डॉक्टर क्वीन मन में कहती हैं ही क्वीन ज्यादा लंबे समय से नहीं जानता मगर तब भी वो विश्वास करता है। फिर उसके बाद डॉक्टर क्वीन कहती हैं thank you mister president. Young master कहते हैं जाओ अब तुम भी आराम करो, जैसे ही मुझे इसके बारे में कुछ भी पता लगता है मैं तुम्हें जल्दी से बता दूंगा और अपनी मम्मी से भी कहना इस बारे में चिंता ना करें। डॉक्टर क्वीन सिर हिलाकर हाँ कहती हैं। फिर सीन शिफ्ट होता है। यंग मास्टर का भाई कहता है भाई आपने मुझे इतनी रात को फोन क्यों किया? यंग मास्टर कहते हैं मेरे लिए किंग युआंग का केस इन्वेस्टिगेट करो। यंग मास्टर का भाई कहता है उन लोगों ने कभी भी नहीं सोचा होगा कि युआंग आपके फादर इन लॉ होंगे। यंग मास्टर कहते हैं तो क्या इसका मतलब कि तुम जानते हो कि इसके पीछे कौन है? यंग मास्टर का भाई कहता है मैं अभी भी इन्वेस्टिगेट कर रहा हूँ, लेकिन सुना है कि ये फैमिली है इसके पीछे। यंग मास्टर कहते हैं क्या ये विश फैमिली? यंग मास्टर का भाई कहता है ये विश तो मर चुके हैं मगर अभी भी सिस्टर इन लॉ है, ये फैमिली अभी भी आपकी फैमिली पर निर्भर है, शायद वो लोग ऐसा नहीं कर सकते हैं। मैंने एक और बात सुना है उनसे रिलेटेड, क्या आपको याद है जब हम कार्डियोवेस्कुलर और the cerebrovascular की कॉन्फ्रेंस में गए थे, डॉक्टर क्वीन का एक्स बॉयफ्रेंड ये किंग उस लड़की को डेट कर रहा था, शायद उससे कुछ लेना देना हो सकता है। यंग मास्टर कहते हैं मैं इस चीज का ध्यान रख लूंगा, बाकी तुम ध्यान रखना कि इस मैटर का ज्यादा इम्पैक्ट ना पड़े फ्यूचर में। यंग मास्टर का भाई कहता है मैं समझ गया। फिर उसके बाद दोबारा कहता है वैसे जूनियर कैसा है, क्या अब वो स्ट्रेंज लोगों से नहीं डरता? वैसे मैंने उसे एनुअल रिव्यू मीटिंग में देखा था।
यंग मास्टर कहते हैं थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट हुआ है। यंग मास्टर का भाई कहता है ये तो बहुत अच्छी बात है। यंग मास्टर दोबारा कहते हैं हम बाद में बात करते हैं, मुझे अभी जूनियर के पास जाना है। और ये कहकर यंग मास्टर कॉल कट कर देते हैं। तभी वहाँ पर वेन सिनेमो आ जाती हैं और कहती हैं ही ने क्या कहा? जुई किंग कहता है भाई चाहते हैं कि मैं उनके एक केस में इन्वेस्टिगेट करूं, आप अभी भी रिकवर नहीं हुई है तो आप यहाँ पर क्या कर रही हैं? वेन सिनेमो कहती हैं मैं अगर वहाँ पर रहूंगी तो पागल हो जाऊंगी, तो मुझे बताओ जियो किंग क्या मेरे पास बिल्कुल भी चांस नहीं है? जियो किंग कहता है सी में बहुत सारी फिश होती हैं तो आप उनमें से कोई सी भी ले सकती हैं, जरूरी नहीं है कि आप एक के पीछे ही भागे। When सिंड्रोमो जियो किंग का कॉलर पकड़ते हुए कहती है वो मुझे माफ क्यों नहीं करेगा, कभी कभी तो ऐसा लगता है कि उसने मुझसे कभी भी प्यार नहीं किया, अगर उसने मुझसे प्यार किया होता तो मुझे इस तरह से डम नहीं करता, ये सिर्फ उस बच्चे की वजह से हुआ, फिर उसके बाद वो मेरी तरफ से कोल्ड एक्ट करने लगा है। जुई किंग कहता है तुम्हें इन सब चीजों के बारे में नहीं सोचना चाहिए और अपनी हेल्थ के बारे में ध्यान देना चाहिए और लाइफ में आगे बढ़ने के बारे में सोचना चाहिए। ये कहकर जुई किंग वहाँ से चला जाता है। फिर सीन शिफ्ट होता है, हमें नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है। डॉक्टर क्वीन, यंग मास्टर और जूनियर एक साथ ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं। अभी यंग मास्टर डॉक्टर क्वीन से कहते हैं आज मैं बहुत ज्यादा बिजी रहूंगा, इसलिए क्या आप जूनियर का आज ध्यान रख सकती हो? डॉक्टर क्वीन यंग मास्टर से कहती हैं आज मैं अपने पेरेंट्स के घर जा रही हूँ, तो क्या मैं फिर जूनियर को भी अपने साथ ले जा सकती हूँ? यंग मास्टर कहते हैं हाँ क्यों नहीं। फिर सीन शिफ्ट होता है, डॉक्टर क्वीन कार ड्राइव कर रही होती हैं। जूनियर डॉक्टर क्वीन से पूछता है डैड ने कहा है कि ग्रैंडमा बीमार है, क्या ये सच है? डॉक्टर क्वीन जूनियर से कहती है उन्हें बस थोड़ी सर्दी थी, मगर अब तुम्हें देखेंगी तो वो पक्का ठीक हो जाएंगी। जूनियर डॉक्टर क्वीन से कहता है मैं डॉक्टर नहीं हूँ। डॉक्टर क्वीन कहती है मगर वो तुम्हें देखेंगी तो पक्का खुश हो जाएंगी। फिर उसके बाद जूनियर विंडो के बाहर देखने लगता है, तभी वो थोड़ा बहुत डरने लगता है और इस चीज को डॉक्टर क्वीन भी नोटिस करती है। कुछ देर बाद वो लोग घर पे पहुंच जाते हैं। डॉक्टर क्वीन की मम्मी कहती है मैंने अपने ग्रैंडसन के लिए बहुत सारे स्वीट्स बनाया है। तभी डॉक्टर क्वीन अपनी मम्मी का फीवर चेक करने लगती है और कहती है अब आपको फीवर नहीं है। डॉक्टर क्वीन की मम्मी कहती है मेरी बॉडी बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। सो एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। तो मिलते हैं इसके नेक्स्ट एपिसोड पे। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना।